नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों को बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं pm kisan के आप न्यू रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। अगर अभी तक आपने pm kisan का रजिस्ट्रेशन नहीं करवाए हैं या अभी तक लाभ नहीं ले पाए हैं तो उनके बारे में हम बात करने वाले हैं कि आप किस तरह से न्यू रजिस्ट्रेशन करके उसका लाभ ले सकते हैं, जो कि माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा साल में छः हज़ार रुपये pm kisan के तहत सभी किसानों को पैसे मिलते हैं। अगर आप एक किसान भाई हैं तो आपको भी रजिस्ट्रेशन कर लेना चाहिए, क्योंकि इसका जो लाभ है उस उसके बारे में आपको जानना है और लाभ को लेना है। अगर आप किसान हैं, एक फार्मर हैं, एक पुअर फार्मर से गांव से रिलेट करते हैं या फिर जो भी आप किसानी काम करते हैं, तो ये सब चीज़ों चीज़ें जो सरकार लाई है, जो pm kisan के तहत किसानों को लाभ मिल रहा है, तो हमारे गांव में बहुत ऐसे किसान हैं जिन किसानों को लाभ मिल रहा है और बहुत ऐसे किसान हैं जो बहुत कुछ प्रॉब्लम होने के कारण उन सभी का जो पैसे आना था वो रुक चुका है। अगर आपका भी वो प्रॉब्लम है तो आप हमें बता सकते हैं। और जितने भी हमारे गांव में वैसे किसान थे जिनका पैसा रुक चुका था, उन सभी का हमने कोशिश जहाँ तक किया है उन लोगों को पैसे दिलाने का, और अभी वर्तमान समय में पैसे मिल भी रहे हैं। अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन करवा रखे हैं तो आपको क्या करना है, एडिट करना है। और एडिट करना है किस तरह से करना है, जो कि आपने जो रजिस्ट्रेशन करवाए होंगे पहले, तो एक ही फैमिली में यानी एक ही राशन कार्ड में जितने मेंबर्स हैं उनमें से एक दो तीन आपने रजिस्ट्रेशन करवा लिया होगा तो उनमें से सभी को लाभ मिलने वाला नहीं है। एक राशन कार्ड में एक इंसान को pm kisan के तहत आप रजिस्ट्रेशन करना होगा और उसी के तहत आपको पैसे मिलेंगे। जो नए रजिस्ट्रेशन होने वाले हैं वो राशन कार्ड के माध्यम से होगा। जो डॉक्यूमेंट आपको लगने वाले हैं मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, आधार कार्ड, जमीन का रसीद और इसके बाद राशन कार्ड, ये तीन चीज़ें हैं। इसमें इस बार जो आप रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं उसमें आपको बैंक पासबुक नहीं लगने वाले हैं। पहले बैंक पासबुक भी लगता था, लेकिन अभी वर्तमान स्थिति में आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आपको बैंक अकाउंट का डिटेल्स नहीं डालना होता है, क्योंकि आपको पता होगा जितने भी सरकारी पैसे आ रहे हैं अब सब आधार कार्ड के माध्यम से ही पैसे आते हैं। जैसे आधार कार्ड में वहाँ पे पैसे डाले जाते हैं तो आपके अकाउंट में जिसमें लिंक होता है आधार, उसमें ही डायरेक्ट आपको पैसे मिल जाते हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन रहा रजिस्ट्रेशन का। लेकिन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है, आप csc के माध्यम से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे फार्मर रजिस्ट्रेशन पे जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो फाइनली यहाँ पे देख सकते हैं हमारे ऑप्शन सारे कुछ खुल रहे हैं। तो ये पहले पॉसिबल नहीं हो पा रहा था, अब स्टार्ट हो चुका है। तो मैं वीडियो के माध्यम से आप सभी लोगों को सूचित करना चाहते हैं, अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। जो भी नज़दीकी csc सेंटर आपको मिलता है वहीं से जाकर के आप करा सकते हैं। अगर आप हमारे इलाके के आसपास में रहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि एक बेहतरीन मौका है आपके पास रजिस्ट्रेशन करने का। फिर डेट निकल जाएगा फिर आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं एडिट फार्मर डिटेल्स यहाँ पे है। बहुत ऐसे किसानों का है जो कुछ गलती हुई है तो उसे आप सुधार सकते हैं। अभी वर्तमान स्थिति में ये सुधर रहा है। अब जो रजिस्ट्रेशन हो रहा है वो बायोमेट्रिक के माध्यम से हो रहा है, यानी जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं रजिस्ट्रेशन पे, यहाँ पे आपको सबसे पहले आधार नंबर डालना होता है। इसके बाद सर्च करते हैं और सर्च करने के बाद मोबाइल नंबर फिर फिल करते हैं और इसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं तो आपको बायोमेट्रिक अंगूठा लगाना पड़ता है और फिर रजिस्ट्रेशन करना होता है। तो जो रजिस्ट्रेशन होता है उसके पहले हम वीडियो बना चुके हैं कि आपको कैसे रजिस्ट्रेशन करना है। हमारे चैनल पे वीडियो मिल जाएंगे, तो हम अभी वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करके आपको बताने वाले नहीं हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको डिटेल हम समझाने वाले हैं कि किस तरह से आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं एडिट के ऑप्शन भी चालू हो चुका है, मेक पेमेंट का भी यहाँ पे ऑप्शन चालू हो चुका है। आप एक csc सेंटर वाले हैं, आप इस वीडियो को देख रहे हैं, यहाँ तक वीडियो देखते हुए आ चुके हैं तो आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ऐसे किसान होते हैं जिसका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है लेकिन पेमेंट नहीं हो पाता है, जिसके कारण वह फेल्ड हो जाता है। तो किसानों को यहाँ पे आप पेमेंट कर सकते हो। अब बात करते हैं यहाँ पे जो भी केवाईसी का, बहुत ऐसे किसान अभी भी हैं जो किसानों का केवाईसी नहीं हो पाया है और अगर आप उनका केवाईसी नहीं किए हैं तो उन किसानों का पैसा मिलने वाले नहीं हैं। तो जो भी वैसे किसान हैं तो आप उन किसानों को इन्फॉर्म कर सकते हैं और बता सकते हैं कि आपका ई के वाई सी नहीं हुआ है और ये ई के वाई सी करके जो भी उसको बेनिफिट मिलने वाले हैं, जो कि वो रोकने वाले हैं। अगर के वाई सी नहीं करते हैं तो उसका बेनिफिट रोक दिया है या रुक गया होगा, अभी जो भी पेमेंट मिले हैं वो पेमेंट उसको नहीं मिला होगा। तो जैसे वो के वाई सी कराते हैं इसके बाद उसका पेमेंट भी मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो हम बात करने वाले हैं कि किन किसानों का डेटा कहाँ पे मिलेगा, किन किन किसानों का पेंडिंग में है, किन किसानों का रिजेक्ट कर चुका है, तो उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं आपके लिए। अगर आप एक csc संचालक हैं तो आपके लिए भी होने वाले हैं, अगर आप एक किसान हैं तो आपके लिए भी ये महत्वपूर्ण नोट इन्फॉर्मेशन होने वाले हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको आपके सामने एक ऑप्शन दिखाई देता है जो कि यहाँ पे डैशबोर्ड का ऑप्शन हमें मिल जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल यहाँ पे डैशबोर्ड हमारे सामने दिखाई दे रहा है। तो क्या करना है, यहाँ पे आपको डैशबोर्ड पे क्लिक कर लेना है। जैसे हम यहाँ पे डैशबोर्ड पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ आगे ऑप्शन खुल जाते हैं जो कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे स्टेट का ऑप्शन आ जाता है, यहाँ पे आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है जिस स्टेट में आप रहते हैं। तो यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सब डिस्ट्रिक्ट ले लेना है और सब डिस्ट्रिक्ट लेने के बाद यहाँ पे विलेज भी ले सकते हैं। जो भी विलेज आप जिस विलेज में रहते हैं उस विलेज को आप सेलेक्ट कर लीजिए और आसानी से आप चेक कर पाएंगे कि किन किन लोगों का केवाईसी हुआ है, किन किसानों का केवाईसी नहीं हुआ, किन किसानों का जो भी रजिस्ट्रेशन हुआ है वो रिजेक्ट हो चुका है, किन किसानों का पेंडिंग है, वो सारा कुछ चेक कर पाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पे दिखाते हैं आपको। कोई भी यहाँ पे गांव हम सेलेक्ट कर लेते हैं रैंडमली ताकि हमें प्रॉब्लम ना हो आने वाले समय में, ठीक है। तो हम यहाँ पे कोई भी गांव ले लेते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे जो भी गांव लेने वाले हैं हमने यहाँ पे ले लिया है और यहाँ पे हम सर्च कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पे सर्च करते हैं तो हमारे सामने देख सकते हैं कुछ डेटा हमारे सामने निकल करके आ चुके हैं और यहाँ पे देख सक, देख सकते हैं आपके सामने दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे टोटल सेंड फॉर ऑथेंटिकेशन यहाँ पे 228 है, यहाँ पे सक्सेसफुल ऑथेंटिकेटेड यहाँ पे दिखाई दे रहा है और यहाँ पे जो भी ऑथेंटिकेशन यहाँ पे फेल्ड है, जो एप्लीकेशन फेल्ड किए गए हैं यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे कुछ यहाँ पे डेटा आपके सामने दिखाई दे रहे होंगे। तो जो पेंडिंग है, एक्सेप्ट है और रिजेक्ट यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं नीचे में कंप्लीट दिखाई दे रहा होगा। टोटल रजिस्ट्रेशन यहाँ पे 213 है और रिजेक्ट में यहाँ पे 121 रिजेक्ट हो चुका है और जो एक्सेप्ट हुआ है सो अठहत्तर हुआ है। और पेंडिंग की बात करें तो यहाँ पे चौदह किसान ऐसे हैं जिनका पेंडिंग यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, पेंडिंग है इनका आने वाले समय में एक्सेप्ट हो जाएंगे। तो ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे है। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं जैसे यहाँ पे पेमेंट यहाँ पे स्टेटस पे आएंगे यहाँ पे तो हमारे यहाँ किन किन किसानों का पेमेंट कितना कितना मिला है ये चीज़ यहाँ पे हमें देखने को मिल जाती है। तो आधार ऑथेंटिकेशन स्टेटस पे यहाँ पे आते हैं तो किन किन किसानों का किन किन किसानों का आधार ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल है और किन किन किसानों का आधार ऑथेंटिकेशन फेल्ड है यहाँ पे ये दिखाई देते हैं, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑथेंटिकेशन से अंडर प्रोसेस टोटल इन इनएलिजिबल यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जो किसानों का पैसा नहीं मिलने वाले यहाँ पे कुछ नाम यहाँ पे ऑप्शन आ, आ रहे हैं। तो इन सभी डेटा को आपको ध्यानपूर्वक देखना है और देखने के बाद आप एक एनालिसिस कीजिए कि किन किन किसानों का जो कि किन किन किसानों के आपके गांव में ऐसे किसान हैं जिनका रिजेक्ट है, पेंडिंग है या फिर जो भी अधूरा है, उन सभी लोगों से कांटेक्ट करके आप अच्छा खासा काम कर सकते हैं। या अगर आप किसान हैं तो आप अपना चेक कर सकते हैं कि हमारा जो भी फैमिली का जो हमने रजिस्ट्रेशन करवाए थे वो क्या स्थिति में अभी है और क्या पैसे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, वो सारा कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं।
और अगर इससे ज़्यादा अगर आप कुछ देखना चाहते हैं तो आने वाले समय में हमारे जो वीडियो आने वाले हैं उनमें नॉलेजेबल वीडियो आपको देने वाले हैं, अच्छा नॉलेज देने वाले हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए हमें इजाज़त हमें इजाज़त दीजिए, बाय। फिर मिलते हैं नई वीडियो में।